ताली रखकर टेन में सफर करने का भी डिल नहीं हो रहा है कि कब कौन कि उसको मार जाएगा कादी जी के खादिर का पुचार किया जा सकता है अधाक मोझे ये सब जान पूछ कर किया जा रहा है जो जो नफरत भैलाई जा रही है 24 घंटे एक ही काम है कि किसी तरह से मुसल्मानों को हिंदू भाईयों में बदनाम करो अगर किसी नहीं स्टेटस लगाया तो उसके केस कर दिया गया और एक आदमी चैलेंज कर रहा है आप उसको कुछ नहीं बोल रहा हूँ इस हाउस में भी बाहर भी नफरत भोई जा रही है अदक में इस नफरत भोने की वज़ा से उसका आदमी को उमीद होगी कि मुझे भी कल कोई पत मिल जाएगा अगर ये काम करूँगा भूट कसरत की बनरत मुस्तनीद हो जाएगा और सच बेचारा तनहाई में रध हो जाएगा अद्यक्ष मजज़ा उसने दरवाजा खोल के एक आदमी उसको रोक रहा है उसको दाड़ी नहीं थी उसको धक्या मारके छोड़ा जो दूसरे आदमी को दाड़ी थी उसको निकाला पालगर रेलवे पालगर इस्ट्रेशन के पास आरपी एफ के कांस्टबिल चेतन सिंग ने जिस तरह से चार लोगों को गोली मारा अध्यक्ष मदे अब जो है पुलिस जो एफायार कर रही है वो उसमें कुछ गोल मोल करके उस बात को अलग धंग पे ले जाना चाहती है अध्यक्ष मदे उस व्यक्ति ने वो व्यक्ति कोई पागल नहीं था मानसिक बिमार नहीं था अध्यक्ष मदे उसने दर्वाजा खोल के एक आदमी उसको रोक रहा है उसको डाली नहीं थी उसको धक्के मारके छोड़ा जो दूसरे आदमी को डाली थी उसको निकाला तीन लोगों को गोली मारा और लाश पर ख़ला होकर यह कहता है अद्यक्ष मोदे लटपश्चास के साथ कहता है कि बंदूख हाथ में लिये हुए कि इनका यह आपरेट पाकिस्तान से होते हैं हमारी मीडिया यही कवरेज दिखाएगी पता चला इनको इन सब को पता चल रहा है इनका आका बैठा है वहाँ पर क्या कर रहा है अगर ओड़ देना है कितीन नफरत की बात है अगर ओड़ देना है तो मैं कहता हूँ मोदी और योगी के को ओड़ दो और उन्हों आगे बहा और आगे ठाके रहे बोलता है अदक्त मौदा है रोज आना कटर पंग्तियों के जरिया इस हाउस में भी बाहर भी नफरत बोई जा रही है अदक्त मौदा है इस नफरत बोने की वज़ा से उस कांस्टिमिल ने सोचा कि जब गुजरात की वो जो लेड़ी थी गुजरात में उसका रेप हुआ बिलकीस बानो और उस रेपिस्ट को उमर कैद हुई और वो रेपिस्ट इनके करीबी थे तो सेंट्रल गोवर्बिंट से ओर्डर दे करके उसको छोड़ दिया गया इस आदमी को उमीद होगी कि मुझे भी कल कोई पत्र मिल जाएगा अगर ये काम करूँगा अद्रक्ष मुझे बहुत खराब समय चल रहा है मैं गाय के नाम पर बैल के नाम पर लव जिहाद के नाम पर जूट अद्रक्ष मुझे का गया है कि जूट कसरत की बदौलत मुस्तनिद हो जाएगा जूट कसरत की बदौलत मुस्तनिद हो जाएगा और सच बेचारा तनहाई में रद हो जाएगा अद्रक्ष मुझे कुछ मुस्लिम ब्लड़कों ने स्टेटस लगाया और अपने उसके केस किया मैं पूछना चाहता हूं उसके बाद डाक्टर प्रकाश हमबेटकर गए उनकी कबरस्तान पर फूल चड़ाया और किसी में दम है तो मुझे केस करके दिखाओ क्या इस देश में दो किसी में कानून चलता है अगर किसी नहीं स्टेटस लगाया तो उसके केस कर दिया गया और एक आभी चैलेंज कर रहा है आप उसको कुछ नहीं बोल रहा हूं ट्रेन में जो हाथसा हुआ ना सार इसी वजह से हुआ है जो जो नफरत भ चैन के डाली रखकर टैन में सफर करने का भी दिल नहीं हो रहा है कि कब कौन की इसको मार जागा गादी जी के खादिर का परचार किया जा सकता है अध्यक मोदे ये सब जान पूछ कर किया जा रहा है ये लोग देश का माहोग खराब कर रहे हैं